आप सब कैसे हैं उमीद करते हूँ खेल के साथ पढ़ते भी होगी हूँ तो अब मैं सेकेंड स्टालर्ड का लेसेन सोर टू लेटर वर्ड्स बताने वाले हूँ जो की आपके टेक्स्टूक में है मैंने क्या किया है उपर की जो टू लेटर पर से और यहां की चार लाइन के टू लेटर पर से वो बोल्ट पर लिख दिया है अब मैं पढ़ के कैसे प्रणौंस करना है वो बताऊँगी और उनके मीनिक्स भी बताऊँगी चलिए अब पढ़ते हैं ना, ला, नल, नल मींज टा, फा, ला, फल, फल मींज फ्रूस, हा, ला, हल, हल मींज फ्लाव, अब है, आ, ई, आई, आई मींज जो फिमेल है, कोई दखी है, वो आई मतलब, आई है हो, यहाई है, पिर, आ, आ, इ, आई, आई मींज हम किसी को रेश्पेक्ट लिपो रहे है, किया, वो आई है, फिर, आ, ओ, आओ, हम अपने, हम दों बुर्भाळे को बुलाते हैं, आओ, मतलब यहाँ आओ, फिर, का, ला, कर, कर मींज तुमारो और यस्टड़े, का, ला, कर, कर मींज कोई काम करो, तो हम कर के दिए कर भो कर इस तरह से फिर है खात आख खर्ख हम लेटर को कहते हैं गाज अ गर्ज गर्ज कृते हैं गाना घर्ण हम अक्लाउड को कहते हैं चार अ चर्ण जो गाई जो है धाव घास को फाती है जड़ जबिना समसाड, खाती रही यहां खाती वहां पहती उसे हम चा क्याते है, चा क्याते हैं चाठका चाठ, चाठ मेंज टेरेस जश्श्रा जश्श्ष जश्श मेंज फिश्श ता बा तब, तब मिन्स जो आखके को में गड़ में बादों में तब बता ना बड़ा तब, उसे हम तब कहते हैं, वो इंगरिश में भी तब ही कहते हैं डा ना डर, डर मिन्स अफरेट, ता तड, तड, तड मिन्स कोई किनारा, नदी का किनारा, था ना थन, थन मिन्स जो गायक, गायक को हम चाहँ से दूर निकालते हैं, उसको थन कहते हैं, अब है, दा बा दा, डब mean्स किसी चीज को दबा देना, धा रा धर, घर means किसी को पकड़ना, नटा नट, नट मिन्स जो लोग रसते पर लोगे, कुछ सरकसि ऐप करते हैं, उसे हम नट कहते हैं, पाथा पट, पट मिन्स दर्वासा, पाळा पट मिन्स जो मिन्स आइड़ी प्रूट्स, प्रूट्स को हम फल कहते हैं तो बच्चों यह सबी two letter words है यह एक one letter है और यह एक one letter है तो यह दोलों मिलगी two letter words है जैसे English में होता है वैसे यह हिंदी का two letter words है अब हम हम उसी lesson का यह lesson four से three letter words पढ़ेंगे और मैं आपको इसका मतलब भी बता होगी तो concentrate कीजिए सबक, सबक means lesson करना सडक, सडक means road अनक means specs, जो मैंने पहना हुआ है ओखल means, ओखली की ही है यह जो मसाला पिस्ते के कामा करेंगे उसको गोखल कहते है रबड़ रबड means, रबड जिससे tire बनता है हमारा rubber हम use करते हैं उसको rubber दियते हैं बजना बजन बजन means, chanting करना प्रेयर करना हम बगवान के सामने बजन करते हैं उसे कहते हैं बजन इधर रा इधर इधर means, here कामाला कमल means, lotus मांगरा मगरमच को मगर कहते हैं अरचला अरचल means, स्थेर होना एक जगा खड़े रहना हिलना नहीं वहां से आमाला अमर means जैसे कि जो आर्मी परसें मर जाते हैं हम उसको यह नहीं कहते हैं उसको कहते हैं मर के भी जो जिन्दा रहे उसे हम अमर कहते हैं तो children यह जो है इसको अगर आपको अगर आप यह letters जैसे कि स्वार और वेंचन जानते हैं उसको प्रनाउंस करना जानते हैं उसको पढ़ना जानते हैं तो आपको easy होगा इनको join करके पढ़ने के लिए तो अभी तो अराब से घर पही है थोड़ा practice कीजिए तो आपको 100% आ जाएगा ठीक है आप हम उसी lesson से 4 letter words पढ़ेंगे अब हम उसी lesson जैनी lesson 4 से आपकी मात्रक जो lesson है उसमें 4 letter words पढ़ेंगे तो पहले मने आपनोंको 2 letter words बताया है 3 बताया है आप 4 बताने वाली मूं ध्यान दीजिए आचाकन अचकन जो शेरवानी होता है उसे हम अचकन मेरते हैं दरफाना दरबड दरबड means mirror गड़बड गड़बड means कोई जीस गड़बड कर देना हम उसको बिगाड़ देना जटबड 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 means very fast सरकस सरकस इंग्रिश में भी सरकस ही होता है जो सरकस लगता है आप देखने जाते होगे अपने पेरेंस के साथ दमकल दमकल means fire brigade जो कि कहीं आप लग जाए तो एक टैंक के पानी को आते हैं और उसको आपको पुझाते हैं तो ये आज हमने टू, ट्री और फॉर एड़वर्स सीका हैं अब हम लेसन में जाएंगे जो कि मैं बाद में आपने में को पढ़के सुनाओंगी और बताओंगी थैंक्यू